आकाशवाणी भोपाल से प्रस्तुत हैं प्रादेशिक समाचार। नमस्कार, समाचारों के साथ मैं दीपा सिंह। उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू ने कहा है कि विविधता में एकता भारत की विशेषता है। मंडला जिले के रामनगर में आयोजित किए जा रहे दो दिवसीय आदिवासी महोत्सव का शुभारंभ करते हुए श्री नायडू ने कहा कि आदिवासी महोत्सव के जरिए मूल संस्कारों का उत्सव मनाने का मौका मिला है। आदिवासी संस्कृति के संरक्षण और संवर्धन के उद्देश्य से आयोजित इस महोत्सव में श्री नायडू ने हितग्राहियों को हितलाभ पत्र भी वितरित किए। कार्यक्रम में केंद्रीय संस्कृति मंत्री प्रहलाद सिंह पटेल, केंद्रीय इस्पात राज्य मंत्री फग्गन सिंह कुलस्ते, केंद्रीय आदिवासी विकास मंत्री रेणुका सिंह सहित स्थानीय जनप्रतिनिधि मौजूद थे। इससे पहले श्री नायडू ने रामनगर स्थित गोंड राजाओं के स्मारक पर पुष्पांजलि भी अर्पित की। महोत्सव के दूसरे दिन संगोष्ठी, महिलाओं की चित्रकला, मेहंदी, रंगोली और खेलकूद आदि प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जाएगा। खजुराहो से सांसद विष्णु प्रसाद शर्मा को भारतीय जनता पार्टी ने प्रदेश इकाई का प्रमुख नियुक्त किया है। वे वर्तमान प्रदेश अध्यक्ष राकेश सिंह का स्थान लेंगे। श्री शर्मा का नियुक्ति पत्र पार्टी के राष्ट्रीय महासचिव अरुण सिंह ने आज जारी किया। वीडी शर्मा ने राजनीति की शुरुआत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद से उन्नीस सौ सत्तासी में की थी। वे परिषद में विभिन्न पदों पर रहे और राष्ट्रीय स्वयं सेवक संघ से भी उनके प्रगाढ़ संबंध रहे हैं। श्री शर्मा 2019 के लोकसभा चुनाव में भाजपा के टिकट पर खजुराहो से सांसद चुने गए थे। छतरपुर से हमारे संवाददाता ने बताया कि अपनी नियुक्ति के बाद श्री शर्मा खजुराहो के प्रसिद्ध मतंगेश्वर महादेव मंदिर पहुंचे और पूजा अर्चना की। एक भारत श्रेष्ठ भारत अभियान देश भर में चल रहा है। अठारह दिनों तक चलने वाला यह अभियान सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा आयोजित किया जा रहा है। इसके तहत हम आपको मध्यप्रदेश के पार्टनर स्टेट मणिपुर की लोककला, रहन सहन, खान पान, पर्यटन स्थलों और संस्कृति से रूबरू करा रहे हैं। आज हम आपको बताने जा रहे हैं मणिपुर के प्रमुख पर्यटन स्थलों के बारे में।
मणिपुर के प्रमुख पर्यटन स्थलों में से एक है गोविंदा जी मंदिर। मणिपुर के पूर्व शासकों के महल के बगल में बना यह मंदिर वैष्णव पंथ को मानने वालों का प्रसिद्ध और पवित्र मंदिर है। वैसे तो इस मंदिर का स्ट्रक्चर बेहद सिंपल है, लेकिन यहाँ की खूबसूरती और सुकून आपको आध्यात्म से जोड़ता है। वैसे ही एक और पर्यटन स्थल केबुल लमजाओ नेशनल पार्क है। राजधानी इम्फाल से करीब तिरपन किलोमीटर दूर स्थित यह पार्क संगाई नाम की स्थानीय प्रजाति वाली दुर्लभ हिरण का घर है। यह नेशनल पार्क प्रसिद्ध लोकटक लेक के किनारे पर स्थित है और संगाई हिरणों का प्राकृतिक आवास है। इस पार्क की सबसे अनोखी बात है कि यह पानी पर तैरता हुआ पार्क है।
अब कुछ समाचार संक्षेप में। केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर ने मुरैना में राज्य सरकार पर किसानों और युवाओं से छल करने का आरोप लगाया है। धार जिले के गंधवानी में कल आयोजित जय किसान फसल ऋण माफी योजना के कार्यक्रम में कृषि मंत्री सचिन यादव और वन मंत्री उमंग सिंघार ने किसानों को सम्मान पत्र वितरित किए। विधानसभा उपाध्यक्ष हिना कांवरे ने जबलपुर जिले के खुड्डावल में अमर शहीद अश्विनी काछी की प्रतिमा का अनावरण किया। राष्ट्रीय शहरी आजीविका मिशन के तहत आगरमालवा जिले में हितग्राहियों को एक करोड़ इकतालीस लाख के हितलाभ का वितरण किया गया। शिवपुरी कलेक्टर ने पोहरी तहसीलदार को एक राजस्व प्रकरण में लापरवाही बरतने पर निलंबित कर दिया है। देवास जिले में सीएम हेल्पलाइन में दर्ज शिकायतों के निराकरण के लिए विकासखंड स्तर पर विशेष शिविर आयोजित किए जा रहे हैं। सागर जिले के बंडा थाना क्षेत्र में अज्ञात वाहन ने मोटरसाइकिल को टक्कर मार दी। इस हादसे में दो लोगों की मौके पर ही मौत हो गई। जल जीवन मिशन के अंतर्गत मंदसौर विकासखंड की साठ ग्राम पंचायतों के रोजगार सहायकों की कल एक दिवसीय कार्यशाला आयोजित की गई। कटनी में आयोजित किए जा रहे दो दिवसीय जिला स्तरीय रोजगार मेले का आज अंतिम दिन है। होशंगाबाद जिले के पचमढ़ी में आज से महाशिवरात्रि मेला शुरू हो गया है। आठ दिवसीय इस मेले में छह से सात लाख श्रद्धालुओं के पहुंचने की संभावना है। उमरिया में कल से तेईसवां अखिल भारतीय paradise gold cup cricket tournament शुरू हुआ। इस बुलेटिन में इतना ही। आकाशवाणी भोपाल से अगला प्रादेशिक समाचार बुलेटिन सुनिए शाम सात बजकर दस मिनट पर। नमस्कार।